हम इसक्त बढ़गाम के एक रिमोट विलेज में मौझूद है जिसका नाम खिसकी विलेज है यह पीरपंजा रेंज में आता है यह एक रिमोट विलेज पहाडों में है यहाँ पर गौर्वर्मेंट ने मुबाइल स्कूल सैंक्शिन किया हुआ है लेकिन बहुत दिनों से यहा कि अबदर फिलते रहते हैं उनको इसमें टैलीम हासिल करने का मुखा नहीं मिल पा रहा है पूल दिया हुआ है पिछले साल एक मास्टर एक दिन के लिए वो रिजिस्टर बगएरा बनाया उसने तो हाजरी बनाई तो फिर चला गया फिर वापस नहीं आता इस आल भी शएद आया था है पिसार भी नहीं आया, एक दिन के लिए शाहिद शुरू में आया था तो वो ही रिजिस्टर लेकर नाम लिख लिए बच्क्यों के उसने वो अपना जो कुछ बनाना था बनाया तब चला गया फिराता हैं ये बच्छे दिन को ऐसे ही फिर रहते हैं ये सीजनल जो स्कूल्स है ये स्कीम सरकार ने शुरू की थी वे इसके लिए यहां पे दो हजार पाँच के अंदर इन जेएंड के जो हमारी माइगरेटरी पॉपलेशन है खासकर हुजर बगरवाल तर्क के से लोग तालो जो रखते हैं उनके लिए जो उनके बच्चे जो मी की जो स्टडीज है इफेक्ट होती थी तो उसको देखके सरकार ने जो इसकीम बनाई थी सीजनल स्कूल इसमें टीचर्स लोकल वो एजुकेशनल वॉलेंटियर्स होते हैं बेसकिली सीजनली उनको पांच-छे मैने के लिए उनको एंप्लॉई किया जाता है या बिंपेड सुपरेंटॉब हसोस की बागी है कि जितने पी यहां से दूदराज इलाके हैं दूदराज जो मीडोज हैं तो वहां पे यह जो टीचर्स अनफॉर्चलिए जो एजुकेशनल वॉलेंटियर्स वहां पे नहीं पाये जाते हैं जहां सरकार एजुकेशन सिस्टम को मुस्तखकम बनाने के लिए वादबंध है वही जो पहले से मौजूद स्कीमे हैं ग्राउंड पर वो फेल होती हुई दिखाई दे रही हैं हम अपने विवर्स से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो स्क्रीन पर देवे हुए नंबर पर कॉल क करके सीयो बढगाम को इस मसले पर संजीदा नोट्स लेने के लिए उन पर दबाव डालें बढगाम के रिमोट विलेज है मैं शाफातमी कश्मीर अनहर्ड के लिए